हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं तीन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बजट मोबाइल्स जो आपको मिलते हैं सिर्फ 10,000 में। तो अगर आपका बजट है 10,000 रुपये के आसपास, आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो का एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। मैं आपको बताऊंगा इन तीनों मोबाइल्स में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयां हैं और आपकी ज़रूरत के हिसाब से सबसे अच्छा मोबाइल कौन सा रहेगा। तो एक मोबाइल है सैमसंग की तरफ से, दो मोबाइल है रेडमी की तरफ से। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले सैमसंग की तरफ से आने वाले 10,000 रुपये में सैमसंग गैलेक्सी M20 के बारे में। इस मोबाइल के अंदर आपको कुछ चीज़ें काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिलती हैं। उनमें सबसे पहले है इसका यूज़र इंटरफेस। इस मोबाइल के अंदर आपको इन तीनों मोबाइल्स में सबसे अच्छा यूज़र इंटरफेस मिलता है। आप देख सकते हैं आइकन्स वगैरह काफ़ी अच्छे मिलते हैं आपको। ऊपर की तरफ आप स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। बाकी दूसरी चीज़ जो इसके अंदर आपको अच्छी मिलती है वो है इसकी डिस्प्ले। डिस्प्ले साइज इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा मिलता है 6.3 इंचेस का, जिसके अंदर आपको एक नॉच भी मिलती है और एजेस बेजल्स भी काफ़ी कम मिलते हैं डिस्प्ले के अंदर। तो डिस्प्ले साइज में तो ये मोबाइल आपको बहुत अच्छा मिलता है, एजेस बेजल्स भी काफ़ी कम है, नॉच भी काफ़ी अच्छी मिलती है। लेकिन इसके अंदर थोड़ी सी कमी यह है, इसके अंदर आपको TFT display मिलती है। तो जो डिस्प्ले क्वालिटी होती है वो इस मोबाइल के अंदर आपको नॉर्मल ही मिलती है, IPS display इसके अंदर आपको नहीं मिलती। और सैमसंग के अंदर तो ज़्यादातर आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, तो वो भी आपको इस मोबाइल के अंदर देखने को नहीं मिलती। बाकी तीसरी चीज़ जो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिलती है वो है इसका डिज़ाइन। पीछे की तरफ इसके अंदर आपको मिलता है काफ़ी बढ़िया ग्लॉसी लुक। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे कैसे लग रही है। डिज़ाइन के अंदर ये मोबाइल आपको काफ़ी कमाल का मिलता है। प्रोसेसर इसके अंदर आपको नॉर्मल ही मिलता है, एक्सिनोस का 7904 प्रोसेसर, तो नॉर्मल यूज में आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी राइट साइड से आप इस मोबाइल को देखेंगे तो आपको वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन देखने को मिलता है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक और हेडफोन जैक मिलता है। अच्छी चीज़ यह है इस मोबाइल के अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट मिलता है। और इसी के साथ लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो आपको सिम की ट्रे मिलती है। और सबसे अच्छी चीज़ यह है इस मोबाइल के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। इसके अलावा इस मोबाइल के अंदर जो आपको चौथी सबसे बड़ी खूबी मिलती है वो है इसकी बैटरी। बैटरी इसके अंदर आपको मिलती है 5000 mAh की। बैटरी बैकअप इस मोबाइल के अंदर आपको बहुत अच्छा मिलता है। बैटरी के अंदर तो ये मोबाइल सबसे बढ़िया आपको मिलता है। इसी के साथ इसके अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है और एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही आपको मिलता है। तो बैटरी के अंदर तो ये मोबाइल आपको सबसे अच्छा मिलता है क्योंकि फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट है और फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर ही मिलता है। तो इस चीज़ में ये मोबाइल सबसे बढ़िया है। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं सैमसंग गैलेक्सी M20 में 10,000 रुपये में। देखिए हर मोबाइल के अंदर कुछ ना कुछ खासियत भी होती है, कुछ ना कुछ कमियां भी होती हैं। कमियां थोड़ी सी यही है, इसके अंदर आपको डिस्प्ले क्वालिटी थोड़ी सी हल्की मिलती है। बाकी इसके अंदर आपको जो कैमरा मिलता है वो नॉर्मल मिलता है। फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का, पीछे दो कैमरे, जिसमें पहला है 13 मेगापिक्सल का, दूसरा है 5 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस मुझे इस मोबाइल की नॉर्मल ही लगी। चलिए बढ़ते हैं अब अगले मोबाइल की तरफ जो कि है Redmi का Y3। ये भी मोबाइल आपको मिलता है 10,000 में। यूजर इंटरफेस इसके अंदर आपको नॉर्मल मिलता है, स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। तो यूजर इंटरफेस में तो सबसे अच्छा सैमसंग ही है। बाकी कुछ चीज़ें जो इस मोबाइल के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिलती हैं उनमें सबसे पहले है इसकी डिस्प्ले। इसमें डिस्प्ले साइज आपको मिलता है 6.26 इंचेस का। करीब से मैं आपको इस मोबाइल की डिस्प्ले दिखा देता हूँ। इसके अंदर आपको एक छोटी नॉच भी मिलती है, एजेस बेजल्स भी काफ़ी कम मिलते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ यह है इस मोबाइल के डिस्प्ले के अंदर आपको कलर्स काफ़ी बढ़िया मिलते हैं।
डिस्प्ले क्वालिटी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिलती है, IPS display मिलती है आपको, सैमसंग से ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में डिस्प्ले इस मोबाइल के अंदर आपको देखने को मिलती है। दूसरी जो सबसे बड़ी खूबी है इस मोबाइल के अंदर वो है इसका फ्रंट कैमरा। इसमें आपको फ्रंट कैमरा मिलता है 32 मेगापिक्सल का। तो अगर आपको फ्रंट कैमरा सबसे ज़्यादा मैटर करता है तो ये मोबाइल आपके लिए सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा। फ्रंट कैमरे के अंदर ये मोबाइल सबसे अच्छा है इन तीनों मोबाइल्स के अंदर। बाकी इसमें आपको पीछे की तरफ दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है 12 मेगापिक्सल का, दूसरा है 2 मेगापिक्सल का। बैक कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको नॉर्मल ही मिलती है। बाकी इसके अंदर आपको जो डिजाइन मिलता है वो काफी अच्छा मिलता है, काफी ग्लॉसी लुक। तो आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे काफी बढ़िया लग रही है। लेकिन इसके अंदर आपको ये कमी देखने को मिलती है, इसके बैक पैनल पर स्क्रैचेस बहुत ज्यादा जल्दी देखने को मिलते हैं, तो ये इसके अंदर थोड़ी सी कमी है। इसके अलावा इसके अंदर आपको बैटरी मिलती है 4000 mAh की। बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको काफी अच्छा मिलता है, एक दिन का बैटरी बैकअप आपको आराम से मिलता है। बाकी इसके अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट नहीं मिलता, ना ही इसके अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट मिलता है। इसके अंदर आपको USB to micro USB cable मिलती है और फास्ट चार्जर भी इसके साथ आपको नहीं मिलता, ना ही ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। लेकिन इसके अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। और ऊपर की तरफ इसमें आपको एक खूबी ज़्यादा मिलती है, ऊपर की तरफ आपको IR blaster मिलता है, जिससे आपका MI remote आराम से काम कर जाएगा, TV वगैरह आप चला सकते हैं इस मोबाइल से। इसके अंदर आपको प्रोसेसर मिलता है स्नैपड्रैगन का 632 प्रोसेसर। तो अगर आप एक नॉर्मल यूजर हैं, आपका इतना ज़्यादा हैवी यूज़ नहीं है, तो इसके अंदर भी आपको उस हिसाब से नॉर्मल ही प्रोसेसर मिलता है, आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं Redmi Y3 में 10,000 रुपये में। तो इसके अंदर भी आपको कुछ ना कुछ कमियां देखने को मिलती हैं। अच्छा ये इस मोबाइल की यही है, इसके अंदर आपको सबसे अच्छा फ्रंट कैमरा मिलता है। बाकी इसके अंदर आपको डिज़ाइन काफ़ी अच्छा मिलता है, बैटरी भी अच्छी है और इसके अलावा इसके अंदर आपको प्रोसेसर नॉर्मल मिलता है। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है Redmi ही की तरफ से Redmi का Note 7। ये मोबाइल भी आपको इसी रेट में मिलता है 10,000 में। यूजर इंटरफेस इसके अंदर भी आपको बिल्कुल वैसा ही मिलता है, स्क्रीन पे ही आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। बाकी करीब से मैं आपको इस मोबाइल की डिस्प्ले दिखा देता हूँ। इस मोबाइल की सबसे पहली खासियत है इसकी डिस्प्ले। डिस्प्ले के अंदर आपको इसमें साइज मिलता है 6.3 इंचेस का। डिस्प्ले साइज काफ़ी अच्छा मिलता है, नॉच भी छोटी मिल जाती है, एजेस बेजल्स भी काफ़ी कम है। और सबसे अच्छी चीज़ डिस्प्ले के अंदर जो आपको कलर्स मिलते हैं वो इस मोबाइल के अंदर इन तीनों मोबाइल्स में सबसे ज़्यादा बढ़िया मिलते हैं। तो डिस्प्ले में ये मोबाइल आपको सबसे अच्छा मिलता है। बाकी इसके अंदर आपको जो दूसरी सबसे अच्छी चीज़ मिलती है वो है इसका डिज़ाइन। इन तीनों मोबाइल्स में सबसे अच्छा डिज़ाइन आपको Redmi Note 7 के अंदर मिलता है। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके अंदर बैक पैनल पे कैसे लग रही है। इसमें आपको मिलता है ग्लास लुक। पीछे की तरफ भी इसके अंदर आपको लगा हुआ मिलता है गोरिल्ला ग्लास। तो डिज़ाइन तो इस मोबाइल के अंदर आपको सबसे अच्छा मिलता है और स्क्रैचेस भी आपको सबसे ज़्यादा कम देखने को मिलते हैं क्योंकि इसके ऊपर आपको गोरिल्ला ग्लास लगा हुआ मिलता है। रेड कलर में आप देख सकते हैं ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तीसरी चीज़ जो इस मोबाइल के अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिलती है वो है इसकी बैटरी। इसमें भी आपको मिलती है 4000 mAh की बैटरी। बैटरी बैकअप इस मोबाइल के अंदर आपको एक दिन का आराम से मिल जाता है। बाकी राइट साइड से आप इस मोबाइल को देखेंगे तो आपको वॉल्यूम के बटन देखने को मिल जाते हैं और पावर का बटन। चारों तरफ से ये मोबाइल आपको काफ़ी शाइनी लुक में मिलता है। नीचे की तरफ इसके अंदर आपको स्पीकर, माइक और चार्जिंग पोर्ट मिलता है। इसके अंदर भी आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट मिलता है। अब इस मोबाइल के अंदर सबसे बड़ी कमी है, इसके अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते।
इस मोबाइल के अंदर कमी है। ऊपर की तरफ इसमें भी आपको IR blaster मिल जाता है, जिससे आपका MI remote आराम से काम कर जाएगा। टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं। इसके अलावा बात करें प्रोसेसर के बारे में तो इसके अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का 660 प्रोसेसर। इन तीनों मोबाइल्स में सबसे अच्छा प्रोसेसर आपको इस मोबाइल के अंदर मिलता है। तो अगर आपका हैवी यूज़ है, आपको गेम वगैरह खेलने हैं तो ये मोबाइल आपके लिए सबसे ज़्यादा बढ़िया रहेगा। सबसे अच्छा प्रोसेसर आपको इसी मोबाइल के अंदर मिलता है। इसमें आपको फ्रंट कैमरा मिलता है 13 मेगापिक्सल का और पीछे इसमें दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है 12 मेगापिक्सल का, दूसरा है 2 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस रेट के हिसाब से इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं Redmi Note 7 में 10,000 में। बाकी इन तीनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है 3 GB की रैम और 32 GB की इंटरनल स्टोरेज। इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट तो मिलता है, लेकिन एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ आपको बॉक्स के अंदर नहीं मिलता, आपको अलग से मार्केट में खरीदना पड़ेगा। तो ये थोड़ी सी कमी है, इसके अंदर आपको फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ नहीं मिलता, आपको अलग से खरीदना पड़ेगा। बाकी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, तो ये Redmi Y3 से अच्छी चीज़ है। चलिए बात कर लेते हैं अब सबसे मेन चीज़, आपको इन तीनों मोबाइल्स में कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए ये तीनों ही मोबाइल्स अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे हैं। कुछ चीज़ों के अंदर आपको सैमसंग का मोबाइल बढ़िया मिलता है, कुछ चीज़ों में Redmi Note 7 और कुछ चीज़ों में Y3। कमियां तो आपको इन तीनों ही मोबाइल्स में देखने को मिलती हैं कुछ ना कुछ, तो परफेक्ट तो कोई सा भी मोबाइल नहीं होता। सबसे पहले मैटर यही करता है कि आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ किस मोबाइल के अंदर है, आपको किसके ऊपर ज़्यादा भरोसा है, आपको सैमसंग के ऊपर ज़्यादा भरोसा है या फिर आपको Redmi के ऊपर ज़्यादा भरोसा है। बाकी आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ कौन सी है। अगर आपके लिए सबसे ज़्यादा मैटर करता है यूज़र इंटरफेस और बैटरी, आपको बैटरी बैकअप बहुत अच्छा चाहिए तो इन तीनों मोबाइल्स में आप सैमसंग लीजिएगा। सैमसंग का मोबाइल आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा बैटरी के अंदर भी और यूज़र इंटरफेस में भी। तो दो चीज़ें सैमसंग के अंदर बहुत अच्छी हैं। बाकी दो खूबियाँ जो सबसे बड़ी हैं Redmi Y3 की, उनमें सबसे पहला है फ्रंट कैमरा और दूसरी है इसके डिस्प्ले। डिस्प्ले के अंदर इसके अंदर आपको एक नॉच वाली डिस्प्ले मिलती है, एजिस बेजल्स भी काफ़ी कम है, कलर्स भी काफ़ी अच्छे मिलते हैं। तो ये दो खूबियाँ मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगी Redmi Y3 के अंदर। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के प्रोसेसर की, आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको गेम वगैरह खेलने हैं, तो सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए Redmi का Note 7 और डिस्प्ले की क्वालिटी भी इसके अंदर आपको सबसे ज़्यादा बढ़िया मिलती है। इसी के साथ अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के डिज़ाइन की, तो डिज़ाइन भी आपको सबसे अच्छा मिलता है Redmi Note 7 के अंदर। तो हर एक चीज़ के हिसाब से देखा जाए तो दो दो चीज़ों के अंदर ये तीनों ही मोबाइल्स बहुत अच्छे हैं, लेकिन ज़्यादा खूबियाँ जो आपको मिलती हैं वो Redmi Note 7 के अंदर मिलती हैं। तो मुझे इन तीनों मोबाइल्स में सबसे ज़्यादा पसंद आया Redmi का Note 7। बाकी अगर आपको Samsung का मोबाइल पसंद है तो आप Samsung Galaxy M20 भी ले सकते हैं। तो मैं आपसे यही कहूँगा, अगर आपको इन तीनों मोबाइल्स में से कोई सा मोबाइल लेना है, अगर आपको Samsung पे भरोसा है तो आप Samsung Galaxy M20 ले लीजिएगा। बाकी अगर आपको Redmi Note 7 और Redmi Y3 में से कोई सा मोबाइल लेना है तो मैं आपसे कहूँगा आप Redmi Note 7 ले लीजिएगा। ये मोबाइल आपके लिए सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा इन तीनों मोबाइल्स में। तो मुझे इन तीनों में सबसे ज़्यादा पसंद आया Redmi का Note 7। अब आप मुझे बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको कौन सा पसंद आया, ये चीज़ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़रूर लाइक कर दिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।